हाय दोस्तों तो आज हम Keylong में आए हुए हैं एक बहुत ही शानदार जगह में। ये 80 साल पुराना एक homestay है जो मुझे बहुत ही यूनिक और बहुत ही ज़बरदस्त लगा है। तो मुझे लगा आप सबके साथ इसको शेयर करना चाहिए। तो मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया बंदे से मिलवाने वाला हूँ जिनका नाम है करण जो इस प्रॉपर्टी को मैनेज करते हैं। करीब आ, मैं आपको दिखाऊँगा कैसे मैं ट्रैक करके ऊपर आया। हंड्रेड मीटर्स का ट्रैक था बहुत ईजी था। हम अभी मनाली वापस जा रहे हैं जिसपा से तो रास्ते में ये जगह पड़ी। तो इनके बारे में थोड़ा जानते हैं इस जगह के बारे में और आपको पूरे शॉर्ट्स वगैरह दिखाता हूँ।
जुले।
जूले करण भाई तो
ये जगह आपकी मतलब लाहौल स्पीति के लाहौल में पड़ती है। लाहौल में Keylong में पड़ता है। और लाहौल Keylong मतलब लाहौल स्पीति लाहौल का हेडक्वार्टर है। और ये आपका इस प्रॉपर्टी का नाम ZOMSA Culturehub है। ये एटी ईयर प्लस हो गया अब तो। पर मतलब पहले ये एक घर था। यहाँ पे लोग मतलब रहते वगैरह थे तो उन्होंने अपना जब घर बनाया तो नीचे शिफ्ट हो गए। तो ये प्रॉपर्टी दस साल से बंद पड़ी हुई थी।
ओके।
तो जो तेंजिन बोजी है हमारे ओनर है तो उन्होंने मतलब इस प्रॉपर्टी को देखा तो उन्होंने इस प्रॉपर्टी को सोचा कि थोड़ा न्यू करते हैं, थोड़ा मतलब नए स्टाइल से जनरेट करते हैं, रेनोवेट करते हैं।
जी जी रेनोवेट करते हैं आज की ये जनरेशन के हिसाब से।
तो ये मतलब 2019 में रेनोवेट किया था हमने तो इसको दो साल लग गया रेनोवेट करने में।
ओके।
और 21 में ये पूरा रेडी हो गया और 21 में फिर इसको हमने सितंबर 21 में स्टार्टिंग की और फिर इसमें जो मतलब रेनोवेशन करते समय जो भी सामान मिला वो हमने बाहर लगाया हुआ है, वो भी आपको दिखाएँगे।
हाँ हाँ जी हाँ जी।
और बाकी ये हमारे बंक्स बेड है, ये डोरमेट्री।
जैसे करण भाई बता रहे तो करण भाई मैं देख रहा हूँ कि आप लोगों ने इसकी बिल्कुल जो स्पीति कल्चर का एक यूनिक ऑरा होता है वो मेंटेन कर रखा है। तो इसके बारे में थोड़ा बताएँगे कि कैसे ये आप लोगों ने इसको बिल्कुल स्पीति का जो मतलब मुझे फील हो रहा है ये लाहौल स्पीति वाला जो कल्चर है वो फील हो रहा है मुझे यहाँ पर। आ, मुझे ये नॉर्मल हॉस्टल्स की तरह नहीं लग रहा जैसे जो ब्रिक एंड मोटर होते हैं।
ये मतलब जो तेजिन तेजिन सर है हमारे, उन्होंने मतलब लेह में जाके मास्टर्स की थी, तो उन्होंने वहाँ से वहाँ के कल्चर में देखा तो उन्होंने सोचा कि न्यू जनरेशन सब मतलब पीछे छोड़ रही है अपना मतलब ये, तो उन्होंने मतलब ओल्ड जनरेशन के टाइप से मतलब ये किया कि मतलब इसके बेनिफिट भी काफ़ी है, इसलिए मतलब समर में आपको विंटर वाली फील है इसमें और विंटर में आपको समर वाला फील देगा
ओके। ओ। तो दोस्तों बाहर काफ़ी गर्मी हो रही है फिर भी मुझे हुडी मैंने अपने ऊपर हल्की सी डाल रखी है आप देख सकते हो। आ, ये ऐसे कर रखा है क्योंकि इतना ठंडा फील हो रहा है अभी अंदर। मतलब ऐसा लग रहा है कि फ़ैन और एसी की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी यहाँ पे।
यही इस प्रॉपर्टी की खासियत है।
अच्छा।
और बाकी आपको थोड़ा सा बाहर जो रेनोवेट करके
हाँ एक थोड़ा खाने का बताइए कि मैंने सुना है यहाँ पर बहुत पुराने बर्तनों में खाना आज भी सर्व किया जाता है बनता है कुछ।
हम्म, हाँ, मतलब पहले बनता उसको हम कुपत बोलते हैं, वो भी हमने मतलब बाहर म्यूजियम में रखा हुआ है, वो आपको अच्छे से दिखाएँगे हम।
अच्छा। और बाकी मैंने पूरा रिकॉर्ड किया है बाकी वर्क स्पेस वगैरह काफ़ी अच्छा है तो जैसे मेरे जैसे सोलो ट्रैवलर्स को वर्केशन करना बहुत पसंद है तो आपका अगर बुक वगैरह करना हो तो कैसे किया जाए?
हमारा Instagram से भी बुक कर सकते हैं आप, Instagram में पेज है हमारा Zomsa Culturehub करके, और आप गूगल से भी मतलब बुक करा सकते हैं, बुकिंग डॉट कॉम
Okay ओके। तो guys I will put everything in description. Thank you Karan भाई बाकी बाहर का देखते हैं थोड़ा सा।
जी।
तो रेनोवेट करके समय जो भी हमें यहाँ पे आप देख रहे हैं सामान, ये सब चीज़ें मतलब यूज़ हुई चुकी है इस घर में। तो जब हमने इसको मतलब रेनोवेट किया तो ये सब हमें मिला।
ओके।
ये आपका ब्यांचा है, इसमें यहाँ की लोकल मतलब जो लोकल वाइन वगैरह है वो बनती है।
ओके।
और ये आपकी कुपद, इसमें मतलब खाना वगैरह सर्व करते ये मतलब स्टोन का है।
वाह
क्योंकि पहले बर्तन मतलब वैसे नहीं होते थे स्टील वाले तो ये स्टोन का ही।
ये लगभग कितने पुराने होंगे?
ये भी मतलब इस प्रॉपर्टी के मतलब जब 85 अब तो 85 प्लस हो गया 80 प्लस था ना, अब हमारे को मतलब चार पाँच साल हो गया तो अब 85 प्लस हो गया ये।
हम्म मतलब कल्चर आपने पूरा मेंटेन कर रखा है काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे ये देख के।
हाँ जी। थैंक यू बाकी ये लाइटेन ये तो आपको पता ही होगा, ये तो आपने देखी होगी।
हम्म। जी जी।
बाकी ये आयरन प्रेस है।
देखिए दोस्तों कितनी यूनिक आयरन प्रेस है पुराने ज़माने की अब तो सब इलेक्ट्रिक एंड स्टीम आ गया।
हम्म, इसमें कोयला डाल के हाँ इसमें कोयला डालते थे, फिर ये जब हीट मारता तो इससे प्रेस करते थे।
अच्छा। ओके।
और ये छीगा, ये मतलब या घोड़े उनमें लगता है, सामान मतलब ऊपर ट्रे उलाने के लिए।
अच्छा। ओके।
बाकी ये पेरा, इसको मतलब आप किचन में भी यूज़ कर सकते हैं मतलब वेजिटेबल कुछ भी रखने के लिए।
ओके।
और ये पंखे, इसके मतलब जो रुई होती है, उसका मतलब गोला जो बनाते रेटू बनाते हैं, वो उसके लिए यूज़ करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
और ये बड़ा सा कुपद, ये मतलब थुपका वगैरह, जो यहाँ की लोकल डिश है, थैंथुक हाँ।
जी जी काफ़ी फ़ेमस डिश है मैंने ट्राई करी बहुत लाजवाब होती है।
उसको थैंथुक बोलते हैं, उसमें न्यूडल नहीं मतलब न्यूडल के बदले आटे की लेयर डलती है।
जी। ओह नाइस।
तो ये कुपद है, इसमें ही मतलब खाना वगैरह सब इसमें बनाते थे।
जी।
सेम, ये दोनों सेम ही है मतलब कुपद ही है ना।
जी जी।
बाकी ये, ये आपकी पुला, ये स्लीपर।
ओके।
हम्म।
काफ़ी डिफरेंट स्लीपर्स हैं ये। किस चीज़ की बनी है ये?
पहले मतलब ये तो आपकी उसकी मतलब घास घास की उसकी है, सुखा के उसको बस की है।
अच्छा। ओके।
बाकी ये मटके वगैरह जो बनाते हैं पानी स्टोर करने के लिए, उनके ढक्कन मतलब वुड के ही बनाए हुए हैं मतलब।
ओके। जी।
बाकी ये फाबे कॉलम, इसमें चटनी वगैरह पीसने के लिए।
हाँ जी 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 जी।
हम्म।
ठीक है करण भाई बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके।
बाकी thank you.
तो अब मैं आपको इसके बारे में थोड़ा बताता हूँ। सबसे पहले हमने Keylong में रास्ते में उतर के यहाँ से इनकी चढ़ाई शुरू करी। कुछ 15 से 20 मिनट के आसपास की चढ़ाई थी। चढ़ाई थोड़ी अच्छी खासी सीढ़ियाँ वगैरह बनी हुई हैं, प्रॉपर रास्ता है, आराम से कोई दिक्कत नहीं आएगी चढ़ने में, पर चढ़ना पड़ेगा। एंड वहाँ पर चढ़ाई वर्थ इट है क्योंकि जो व्यू आने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। ये देखो हम यहाँ से ऊपर चढ़ते हुए आ रहे थे और ये इनकी एंट्री है। एंट्री काफ़ी कोजी थी, म्यूज़िक बज रहा था बाहर, बाहर ही एक फ्रिज लगा हुआ था, उसमें ड्रिंक्स वगैरह भी थी। बहुत ही प्यारा व्यू था, बहुत ही प्यारी एंट्री थी। उसके बाद ये हम अंदर घुस गए। घुसते ही इन्होंने सबसे पहले यहाँ पर जूते चप्पल बाहर उतारने का स्टैंड बना रखा था क्योंकि अंदर हर जगह कारपेट वगैरह बिछा हुआ था और बहुत ही ज़्यादा साफ सफाई थी। तो सबसे पहले हम ग्राउंड फ्लोर पे गए, यहाँ पर अंगीठी लगी हुई थी जिससे कमरा गर्म रहता है और ये प्लेइंग एरिया था और यहाँ पर बहुत सारे ये पुराने म्यूजियम के आइटम्स रखे थे जो मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में दिखाई। और ये प्लेइंग एरिया था, यहाँ पर लोग बैठ के आराम से गेम खेल रहे थे, खाना वाना खा रहे थे। और उसके बाद मैंने इनकी एक कॉफ़ी ऑर्डर करी। कॉफ़ी की सिप लेते ही मज़ा आ गया, बहुत ही लाजवाब कॉफ़ी थी। और मैं इनके खाने की भी बहुत तारीफ सुनी है। हम खाना हमने खाना इनके नीचे कैफ़े में खाया, यहाँ नहीं खाया क्योंकि कुछ कंस्ट्रक्शन का इशू था, बट अमेजिंग फ़ूड था इनका। उसके बाद हम स्टेयर्स लेके ऊपर आ गए। पूरा पूरा का पूरा पुराना ओल्ड वे में बना हुआ है, जैसे ओरिजिनल ऑथेंटिक स्पीति की वाइब को इन्होंने आज भी ज़िंदा रखा है। यहाँ पर भी बहुत ही अच्छा एक एरिया बना हुआ था जहाँ पर हमारे सारे दोस्त बैठ के गेम्स खेल रहे थे और इसी से ही रूफ का एरिया जाता है। नीचे रूम्स वगैरह मैंने आपको सारे दिखा दिए थे कैसे थे। ऊपर भी कई सारे प्राइवेट रूम्स हैं जो आप ले सकते हो। मैं नीचे इनका सब कुछ मेंशन कर दूंगा जहाँ पर आप कॉल करके इनसे रेट्स वगैरह ले सकते हो। और यहाँ पर बहुत सारे लोग स्टेकेशन करने आ रखे थे। ये देखो यहाँ पर प्लेइंग एरिया है, सब लोग खेल रहे थे बैठ के आराम से, और आप यहाँ बैठ के आराम से अपने ऑफिस का भी काम कर सकते हो। अब देखो यहाँ से व्यू, बहुत ही अमेजिंग व्यू आ रहा था यहाँ से, जो one of the best view है। ये सप्तऋषि माउंटेन्स का व्यू है। अगली वीडियो में मैं एक बहुत ही स्पेशल इंसान से आपको मिलवाऊंगा जिन्होंने मुझे इस जगह के बारे में बहुत कुछ बताया और सप्तऋषि वगैरह माउंटेन्स के बारे में बताया। कमेंट करके बताया आपको कैसी लगी ये वीडियो। सब्सक्राइब करें और इनसे भी कांटेक्ट करें।